मनिपूर पर क्या कहना चाहेंगे जो मनिपूर की पहली चीज तो मनिपूर के अंदर जिस तरह के हालात पिछले कुछ महीनों से बने हुए हैं और केंद्र सरकार खासकर प्रधान मंत्री जी ने इसके उपर कभी कुछ भी नहीं बोला ये बहुत चिंता जनक है कोई कारिवाई नहीं की गई इस बारे में और कोई दूसरी चीज जो कल वीडियो पूरा वाइरल हुआ जिसमें दो बहनों को जिस तरह से निर्वस्त करके उनको परेड किया गया और उनके साथ सामूहिक तौर पे गलत काम किये गए उससे पूरा देश की आत्मा जग जोर दिया उन वीडियो उसने पता चला कि वो वीडियो अभी के नहीं है धाई महीने पहले के हैं और धाई महीने के अंदर वहां की सरकार ने इस बारे में कुछ भी नहीं किया ये बेहद शर्मनाक है ये क्रिमिनल है ये अपराधिक मामल बनता है मैं बेहत दुख के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि इसके लिए मनिपूर सरकार और केंदर सरकार दोनों जिम्मेदार हैं अक्सर देखने में आया है कि इस तरह के जब भी कभी देश में वाक्या होते हैं तो प्रधान मंत्री जी चुपी साध लेते हैं ये किस य अपने कमरे में बंदों के बैड़ जाता है एक जो साहसिक और करेजिस लीडर होता है असली लीडर होता है वो फ्रंट से काम करता है फ्रंट पे आके काम करता है जब कोई मुसीबत होते है तो फ्रंट पे दिखाई देता है नेता ऐसा नहीं होता कि मुसीबत आने पे पी साध के अपने कमरे में बैठे हैं ये एक बहुत कमजोर नेता की निशानी है और बहुत दुख की बात है कि ऐसे सेंसिटिव टाइम के अंदर प्रधानमंत्री जी ने कोई कदम नी उठाया अगर समय पे अदम उठाया होता तो हमारी इन बहनों के साथ ऐसा अन्याय नहीं होता दूसरा मनिपूर के सीएम का ये बयान अभी मैं थोड़ी दिर पहले देख रहा था कि ये एक घटना थोड़ी है ऐसी तो बहुत घटनाएं घटी हैं इसका मतलब तो पता नहीं कितनी बहनों के साथ ऐसा हुआ है मनिपूर के अंदर और अगर बहुत सारी ऐसी घटनाएं घटी हैं तो उन्होंने क्या किया इस बारे में उन्होंने क्यों नहीं पकड़ के लोगों को जो दोशियों को जेल में डाला वो कर क्या रहे थे अभी तक अब जब ढाई महींजे के बाद वो वीडियो सामने आया आप कह रहे हैं आज बता रहे हैं एक आदमी पकड़ा गया उस वीडियो के अंदर पता नहीं कितने लोग हैं और जो FIAR अनल्नों लोगों के खिलाफ वीडियो के अंदर तो सब के चेहरे दिखाई दे रहे हैं तो ये सरकार की बिलकुल क्रिमिनल जो भी कह लीजिए कॉंस्पिरेसी नेगलीजेंस उसके अंदर का क्ल्यूजन जो भी कह लीजिए लेकिन पूरे देश की आत्मा को इस इंसिनेट ने जग्जों के लिए मेरा सबसे पहला है कि मनीपूर के अंदर शांती बहाल की जाएं जैसे भी की जाएं जिस भी तरीके से शांती बहाल की जाएं यह एक ऐसा सेंसिटेव मामला है जिसमें मैं कोई राजनीती नहीं करना चाहूंगा लेकिन कुछ भी करके प्रधानमंत्री जी को सामने आना तो फिर देश कहाण जाएगा तो फिर देश कहां जाएगा कौन संभालेगा देश को प्रधानमंत्री जी को सामने आकर और इसकी जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी और कुछ ना कुछ कठोर और एफेक्टिव कदम उठाने पड़ेगा